Dear students, welcome in the lecture on metal pi complexes. तो प्यारे बच्चों, आपका फिर से स्वागत है Metal Pi Complexes के इस लेक्चर में, जहां पर हम metal Dioxygen Complexes के बारे में स्टडी करेंगे। और इससे पहले हमने जो Metal Pi Complexes पढ़े थे वो पढ़े थे हमने कार्बोनिल्स, नाइट्रोसिल्स एंड डाईनाइट्रोजन। तो अब हम देख रहे हैं कि जो Dioxygen है यानी O2 है वो किस तरीके से लिगेंड की तरह एक्ट कर सकता है। तो कैसे ये एक्ट कर सकता है उसके बारे में हम पढ़ेंगे, यानी हम इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे Dioxygen Complexes की, what are the types of bonding, उसके मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल को जानने की कोशिश करेंगे, हम डिफरेंट रिएक्शंस देखेंगे और हम मोड किस तरीके से जो classification हम कर सकते हैं, जो, जो Dioxygen Complexes होंगे उनको हम किस तरीके से क्लासीफाई कर सकते हैं और उनके यूजेस क्या हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे इस लेक्चर में। तो Dioxygen को पढ़ने से पहले हम थोड़ा सा इसका कंपैरिजन और दूसरे लिगेंड के साथ देखेंगे। अब देखिए यहाँ पर जो मैंने आपको लिगेंड दिखाया है ये एक टू इलेक्ट्रॉन डोनर लिगेंड है, जहां पर ये x2 दिखाया बच्चों, x2 और XY, ये XY हो सकता है यानी एक एटम और दूसरा एटम, ये अलग-अलग भी हो सकते हैं, सेम भी हो सकते हैं। तो पहला जो एग्जाम्पल मैंने आपको दिया है वो कार्बोनिल को अगर हम एक बार इसको रिवाइज करें तो आप देखेंगे जो कार्बोनिल है CO, ये एक टू इलेक्ट्रॉन डोनर स्पीसीज थी और यहाँ पर जो कार्बन था वो sp hybridise था और आपने देखा ये X जो है वो यानी XY type का लिगेंड हम इसे कह सकते हैं। तो XY type का जो लिगेंड है यहाँ पर एक कार्बन है और ऑक्सीजन है। तो यहाँ पर आपने देखा जो कार्बोनिल जब अटैच्ड होता है टर्मिनल फॉर्म में तो वो एक लीनियर ज्योमेट्री में मिलता है। तो ये आपने देखा linear geometry, C is sp hybridise. अब आप देखिए हम इसको एक्चुअल में Y कहेंगे, यहाँ पर जो X मैंने लिखा है ये Y type के जो लिगेंड है XY type ligand लिया है। अब हम दूसरा लिगेंड लेते हैं NO। NO जो लिगेंड है आपने देखा यहाँ पर NO जो है वो sp hybridised है, यानी ये NO plus की फॉर्म में जुड़ा हुआ है और ये यहाँ पर थ्री इलेक्ट्रॉन डोनर की तरह एक्ट करता है नाइट्रोजन। और जब ये थ्री इलेक्ट्रॉन डोनर की तरह एक्ट करता है तो फिर यहाँ पर जो इसकी जो ज्योमेट्री है वो लीनियर ज्योमेट्री में ये नाइट्रोसिल अटैच्ड रहता है। लेकिन एक और फॉर्म आपने देखी थी नाइट्रोसिल की, जहां पर ये वाला एक्स वाई हम मान लेंगे और ये वाला एक्स है, तो एक्स वाई टाइप का जो लिगेंड है यहाँ पर आप देखेंगे जो नाइट्रोजन थी वो sp2 hybridise थी और जब sp2 hybridise थी नाइट्रोजन, नाइट्रोजन तो ये NO minus की तरह एक्ट कर रहा था और ये उस समय एक इलेक्ट्रॉन डोनर स्पीसीज थी और ये आपने देखा बेंट ज्योमेट्री ये अटेंड करता है। तो इस तरीके से आप ये देखेंगे कि ये जो नाइट्रोसिल है वो दो तरीके से अटैच हो रहा था, या तो वो थ्री इलेक्ट्रॉन डोनर था यानी लीनियर फॉर्म में, और या फिर वो एक इलेक्ट्रॉन डोनर था और ये बेंट फॉर्म में प्रेजेंट था। अब हम दूसरे लिगेंड की अगर बात करें, यानी एक्स एक्स यानी एन टू लिगेंड की अगर हम बात करें, तो एन टू के केस में आपने देखा या तो एन टू जो है वो लीनियर, ये क्या है, ये है एंड ऑन टर्मिनल पोजीशन, और दूसरा जो इसका फॉर्म था वो था साइड ऑन टर्मिनल, यानी इसको हम चिलेटेड फॉर्म भी कह सकते हैं, कीलेटेड फॉर्म भी हम इसे कह सकते हैं कि ये नाइट्रोजन जो है वो ईटा टू की तरह एक्ट करके इस मेटल से अटैच था। तो ये आपने डिफरेंट कॉम्बिनेशंस देखे कि अगर मैं एक्स एक्स लिगेंड की बात करूं जो कि पाई कॉम्प्लेक्स फॉर्म कर रहा है, और अगर एक्स वाई लिगेंड की बात करूं जो कि जो कि पाई कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन कर रहा है, तो वो लीनियर अटैच हो सकता है, या फिर आप देख सकते हैं कि वो जो है वो कीलेट फॉर्म में अटैच हो सकता है, साइक्लिक स्ट्रक्चर बना सकता है। अब आप देखिए ऑक्सीजन का मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम। तो ऑक्सीजन का मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम जब हमें आएगा तो हम बता सकते हैं इसकी स्पेशलिटी कि ये किस तरीके से बॉन्डिंग बना सकता है अगर हमने जो अभी तक लिगेंड पढ़े उनके कंपैरिजन में। तो आप देखिए ये जो एटॉमिक ऑर्बिटल्स हैं ये एक ऑक्सीजन के एटॉमिक ऑर्बिटल्स हैं और ये दूसरी ऑक्सीजन के एटॉमिक ऑर्बिटल्स हैं, and these are the molecular orbitals of O two. तो ऑक्सीजन को अगर आप देखेंगे तो इसका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है valence shell two S two two P four, दूसरी का भी क्या होगा two S two P four, और ये दोनों की एनर्जी बराबर होगी क्योंकि दोनों ऑक्सीजन है। और आप देख रहे हैं जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है यहाँ पर एक बॉन्डिंग ऑर्बिटल बनेगा और दूसरा एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा। और आप देख सकते हैं कि ये जो फोर एंड फोर एट इलेक्ट्रॉन्स हैं ये ऐसे डिस्ट्रीब्यूट होंगे कि छह इलेक्ट्रॉन तो होंगे बॉन्डिंग ऑर्बिटल में और दो इलेक्ट्रॉन कहाँ होंगे, pi anti bonding molecular orbital में। ओके, तो अब आप देख सकते हैं कि अब ये डिफरेंट है। देखिए आपने देखा था कि जो नाइट्रोजन था, डाई नाइट्रोजन, वहां पर ये जो ऑर्बिटल थे ये पाई स्टार, ये क्या थे, एम्प्टी थे, ये खाली थे, वो बिल्कुल नाइट्रोसिल की तरह था। लेकिन ऑक्सीजन में आप देख रहे हैं कि ये जो दो ऑर्बिटल हैं ये पार्शियली फिल्ड हैं, पार्शियली फिल्ड हैं। ओके, तो पार्शियली फिल्ड होने की वजह से आप देखेंगे कि ये जो ऑक्सीजन है ये ऑक्सीजन दो डिफरेंट मोड्स में अटैच्ड हो सकता है। अब ये जो ऑक्सीजन है ये क्या कर सकता है, ये इलेक्ट्रॉन ले भी सकता है बच्चों, ये यहाँ एक इलेक्ट्रॉन ले सकता है और एक इलेक्ट्रॉन इसमें भी ले सकता है, ठीक है। लेकिन इलेक्ट्रॉन पेयर तो नहीं ले सकता, लेकिन सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है। तो सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन से ये जो एक्सेप्ट कर सकता है, तो अगर ये यहाँ पर एक्सेप्ट करता है तो क्या बन जाएगा, ओ टू माइनस, और अगर ये एक इलेक्ट्रॉन यहाँ एक्सेप्ट कर ले और एक यहाँ कर ले तो ये क्या बन जाएगा, ओ टू टू माइनस। तो अब आप देखेंगे ये किस तरीके से ये दो तरीके की आयंस का फॉर्मेशन करता है।
तो अगर हम इस फॉर्म को देखें, यानी जब ये एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है तो ये सुपर ऑक्साइड आयन बना रहा है, और जब ये दो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर रहा है तो ये पर ऑक्साइड आयन बना रहा है। तो दो तरीके के आयंस फॉर्म कर सकता है ऑक्सीजन, क्योंकि ये एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन्स ले सकता है। Now see the bonding in metal dioxygen complex. अब आप मेटल Dioxygen Complexes में बॉन्डिंग देखिए। जो डाइऑक्सीजन में आपने देखा, जो, अ, अ, जो पाई ऑर्बिटल थे वहां पर आपने देखा एक एक इलेक्ट्रॉन था पाई स्टार ऑर्बिटल में। ओके, तो पाई स्टार ऑर्बिटल में जब एक एक इलेक्ट्रॉन थे तो क्या हो सकता है कि ये जो इलेक्ट्रॉन है ये डोनेट कर सकता है ये ऑक्सीजन अपना, तो it may be one electron donor, and जब ये वन इलेक्ट्रॉन डोनर होगा तो it may attain bent geometry. तब ये क्या कर सकता है, बेंट ज्योमेट्री, जैसा आपने देखा NO2 minus करता है। NO2 minus एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करके बेंट ज्योमेट्री अटेन कर सकता है। या फिर आप देख रहे हैं दोनों ऑक्सीजन में एक एक इलेक्ट्रॉन है, तो ये दोनों ऑक्सीजन क्या कर सकते हैं, एक एक इलेक्ट्रॉन अपना डोनेट कर सकते हैं और एक एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट करके ये देखिए इस तरीके से अटैच हो सकते हैं। तो एक इलेक्ट्रॉन ये मेटल को डोनेट करेगा, एक ये ऑक्सीजन इस मेटल को डोनेट करेगा और कीलेटिंग फॉर्म में ये अटैच हो सकते हैं। लेकिन जो ऑक्सीजन है डाइऑक्सीजन, ये आप देख सकते हैं कि ये इस तरीके के लीनियर फैशन में ये जुड़ नहीं सकता, क्योंकि इसके लिए इसको टू इलेक्ट्रॉन डोनर होना पड़ेगा। मतलब एक ही सिग्मा ऑर्बिटल के जो नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स होंगे उनको क्या करने पड़ेंगे, इलेक्ट्रॉन्स डोनेट करने पड़ेंगे। तो ये इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो जो, जो two electron sigma bonded orbital में होते हैं बहुत अंदर होते हैं, उनकी एनर्जी बहुत कम होती है, तो ये दो इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन आसानी से डोनेट नहीं कर सकता। लेकिन जो इलेक्ट्रॉन ये डोनेट कर सकता है वो ये इलेक्ट्रॉन है, ये इस इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर सकता है, सिंगल इलेक्ट्रॉन को डोनेट करके बेंट ज्योमेट्री अटेन कर सकता है और दोनों इलेक्ट्रॉनों को, अ, एक मेटल सेंटर को एक ऑक्सीजन एक इलेक्ट्रॉन देगा, दूसरा ऑक्सीजन दूसरा इलेक्ट्रॉन देगा। तो इस तरीके से ये, अ, कीलेटिंग टाइप की बॉन्डिंग बना सकता है। इसलिए केवल दो मोड होते हैं जब डाइऑक्सीजन जुड़ता है, एक होता है बेंट मोड और एक होता है कीलेटिंग मोड। आप जैसा देख सके, जैसा कि आपने देखा था कि ये, अ, साइड ऑन टर्मिनल में ये, अ, आपने नाइट्रोजन कॉम्प्लेक्स में देखा था। अब मैंने आपको जो बताया था कि अगर मैं फॉर्म्स ऑफ डाइऑक्सीजन देखूं तो फॉर्म्स ऑफ डाइऑक्सीजन के लिए मैंने अगेन हमें क्या देखना होगा, उसका molecular orbital diagram. Half filled anti bonding molecular orbital थे, आपने देखा था पाई स्टार ऑर्बिटल्स। तो O2 जो है वो कुछ चार्ज फॉर्म में भी एग्जिस्ट कर सकता है क्योंकि इसके एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स क्या होते हैं, हाफ फिल्ड होते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि अगर एक इलेक्ट्रॉन ऐड कर दिया जाए तो O2 minus species बनाएगा जो कि एक सुपर ऑक्साइड आयन है, और अगर दो इलेक्ट्रॉनों का एडिशन कर दें तो O2 को O2 two minus में कन्वर्ट किया जा सकता है जो कि परऑक्साइड आयन है। और जब ये परऑक्साइड आयन या सुपर ऑक्साइड आयन बनेगा तो OO जो, जो बॉन्ड की लेंथ है उस पर इफेक्ट पड़ेगा।
ओके, तो अगर टू चार्ज है तो इसके एंटी बॉन्डिंग में दो इलेक्ट्रॉन आएंगे और जितने इलेक्ट्रॉन आएंगे उसका बॉन्ड ऑर्डर जो है वो उतना ही अधिक होगा। तो यहाँ पर बॉन्ड ऑर्डर अधिक होगा तो ओ और ओ के बीच की जो डिस्टेंस है वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो इस तरीके से दो फॉर्म मेन डाइऑक्सीजन बनाता है, एक होती है पर ऑक्साइड फॉर्म और एक होती है सुपर ऑक्साइड फॉर्म। अगर हम रिएक्शंस देखें डाइऑक्सीजन की तो डाइऑक्सीजन रिएक्शन कर सकता है। देखिए it can react with metal in two manners. ये मेटल के साथ दो मेन मैनर में ये रिएक्शन कर सकता है। एक रिएक्शंस जिन्हें हम ऑक्सीडेशन रिएक्शंस कहते हैं, और इन रिएक्शंस में क्या होता है, जो ऑक्सीजन मॉलिक्यूल है it loses its identity, वो अपनी आइडेंटिटी को लूज कर सकता है और न्यू प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑक्सीजन, ऑक्सीजन को मैं ट्रिपलेट कह रही हूँ। ट्रिपलेट क्यों कह रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर आपने देखा कि दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं और जब दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं तो इनकी टोटल स्पिन कितनी होती है, one plus half plus half one हो जाएगी। और जब स्पिन हाफ होती वन होती है तो जो मल्टीप्लिसिटी होती है वो टू एस प्लस वन होती है। तो two s plus one is equal to three. तो इसकी जो मल्टीप्लिसिटी है वो थ्री है। तो थ्री जो है मल्टीप्लिसिटी इसकी ग्राउंड स्टेट टर्म है, और जब ये एच न्यू एब्जॉर्ब करती है तो सिंगलेट फॉर्म में बदल जाती है, मतलब इसमें एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होगा, दोनों इलेक्ट्रॉन्स जो है वो पेयर्ड हो जाएंगे। और ये जो सिंगलेट ऑक्सीजन है फिर ये रिएक्टिव स्पीसीज है और ये रिएक्ट करके ऑक्सीडेशन कर सकती है। और ये जो रिएक्शन है ये नॉन रिवर्सिबल रिएक्शन है कि एक डायरेक्शन में रिएक्शन हो रही है। तो ऑक्सीडेशन की जो रिएक्शन है आप देख रहे हैं ऑक्सीजन जो ऑक्सीजन नहीं रहा और ये अपनी आइडेंटिटी को लूज करके नया प्रोडक्ट इसने फॉर्म किया। So this kind of reaction is oxidation reaction. दूसरी टाइप की जो रिएक्शंस जो डाइऑक्सीजन शो करते हैं वो है ऑक्सीजनेशन रिएक्शन, जहां पर ऑक्सीजन अपनी आइडेंटिटी को लूज नहीं करता है। तो the reaction of dioxygen with the complexes to incorporate dioxygen ligand is called oxygenation. Oxygenation में क्या होगा कि O2 जो है एज it is bind हो जाता है और O2 as it is bind होता है और उसके बाद वो O2 वहां से निकल भी सकता है। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं ऑक्सीजनेशन की प्रोसेस, जहां पर O2 does not lose it its identity. The reverse of oxygenation process play an important role in biological system. और आप जानते ही हैं कि जब जो हम रेस्पिरेशन की जो प्रोसेस होती है हीमोग्लोबिन और मायोग्लोबिन में ऑक्सीजन का जुड़ना ये एक रिवर्सिबल प्रोसेस है, जहां पर आप देखते हैं कि ऑक्सीजन एज it is जुड़ जाती है हीमोग्लोबिन के साथ और फिर वहां से रिमूव भी हो सकती है, मसल्स में ये ऑक्सीजन को दे देते हैं। तो this reaction occurs in haemoglobin and myoglobin molecules. तो बायोलॉजिकल सिस्टम में बहुत इंपॉर्टेंट है ये ऑक्सीजन का जुड़ना, जो कि ऑक्सीजनेशन रिएक्शन के थ्रू होती है। अब अगर हम classification देखेंगे Dioxygen Complexes का, तो दो तरीके के मेन कॉम्प्लेक्स हम देखेंगे। एक देखेंगे मोनोन्यूक्लियर Dioxygen कॉम्प्लेक्स और दूसरे हम देखेंगे डाइन्यूक्लियर Dioxygen complexes. Mononuclear dioxygen complexes जो होंगे जहां पर केवल एक ही न्यूक्लियस, एक टाइप का न्यूक्लियस होगा। अब इसमें आप देखेंगे ऑक्सीजन दो तरीके से बाइंड हो सकती है, जैसे नाइट्रोजन में थी, या तो एंड ऑन ऑक्सीजन यानी eta one A O two complex या फिर side on eta two oxygen complex का फॉर्मेशन हो सकता है। एंड ऑन हम पहले ही बता चुके हैं, जब भी एंड ऑन ये जुड़ेगा तो ये बेंट होगा, ये नाइट्रोजन की तरह लीनियर नहीं होगा, तो ये बेंट होता है। It may be one electron donor और it may be two electron donor. So यहाँ पर ये ईटा वन है, यहाँ पर ये ईटा टू है। तो ये जो फॉर्म है ये मायोग्लोबिन एंड हीमोग्लोबिन यानी बायोलॉजिकल सिस्टम्स में अधिकतर आपको देखने को मिलेगी। कुछ कॉम्प्लेक्सेस हैं कोबाल्ट के और आयरन के पोरफायरिन के साथ, तो वो भी वहां पर भी जो ऑक्सीजन है वो बेंट फॉर्म में जुड़ी होती है। और यहाँ पर क्या होता है कि transfer of electron from metal to form super oxide anion. तो यहाँ पर क्योंकि ये जो ऑक्सीजन है वो वन इलेक्ट्रॉन डोनर है, तो इसलिए ये सुपर ऑक्साइड फॉर्म में जुड़ा हुआ होता है। ऑक्सीजन और ऑक्सीजन की बॉन्ड लेंथ अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो वो है 1.2 से 1.3 एंगस्ट्रॉम तक होती है। दूसरा अगर हम एग्जांपल देखेंगे साइड ऑन जो मोनोन्यूक्लियर Dioxygen Complexes हैं, जहां पर ईटा टू Dioxygen Complexes इन्हें हम कहते हैं, तो मोस्ट कॉमन मेटल कॉम्प्लेक्स जो है वो वास्का कंपाउंड है, जो रोडियम या इरिडियम का होता है। उस केस में ये जो कॉम्प्लेक्स है वो वहां पर ऑक्सीजन जो है वो किस फॉर्म में होती है, कीलेटेड फॉर्म में, यानी ये ऑक्सीजन भी इलेक्ट्रॉन डोनेट करे, ये भी, तो ये ईटा टू इसकी हेप्टासिटी टू है। और यहाँ पर जो बॉन्ड लेंथ है वो और अधिक आप देख रहे हैं, जो कि 1.3 से 1.5 एंगस्ट्रॉम तक होती है। और ये बॉन्ड लेंथ अधिक है, क्यों है? क्योंकि यहाँ पर दो बॉन्ड बन रहे हैं। तो आपने देखा था जैसे जैसे दो बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा ये बॉन्ड जो है और वीक होता जाएगा, तो ये बॉन्ड लेंथ अधिक है और ये बॉन्ड लेंथ क्या है, कम है। तो ये डिफरेंस है एंड ऑन ऑक्सीजन कॉम्प्लेक्स में और साइड ऑन Dioxygen Complex में। And this is the example of end on dioxygen complex. ये आप देख सकते हैं, ये हीमोग्लोबिन है, ये ऑक्सी हीमोग्लोबिन है। जब इसमें ऑक्सीजन जुड़ेगा तो ये बेंट फॉर्म में यहाँ पर जुड़ता है। अब आप देखिए कि ये जो फॉर्मेशन है ईटा टू कॉम्प्लेक्स का, देखिए हो सकता है इरिडियम का कॉम्प्लेक्स है, ये कैसे देखिए टू इलेक्ट्रॉन रिडॉक्स प्रोसेस है और ये जो ऑक्सीजन है ये दो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है इरिडियम को, दोनों ऑक्सीजन एटम के थ्रू एक एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है और ये जो कॉम्प्लेक्स है ये साइड ऑन ऑक्सीजन कॉम्प्लेक्स बन गया है। ओके, अब ये जो आपको जो मैंने यहाँ पर रिएक्शन दिखाई, देखिए ये जो बन रहा है ये रिवर्सिबल रिएक्शन आपको दिखाई दे रही है। तो ये रिवर्सिबल ली जो जुड़ा, ये जो रिवर्सिबल रिएक्शन है इसका मतलब ये जो कॉम्प्लेक्स है ये रिवर्सिबली फॉर्म्ड है। तो ये डायमैग्नेटिक Dioxygen Complexes भी सिंथेसाइज किए जा सकते हैं इसी तरीके से आयरन के, रूबिडियम के, रोडियम के, इरिडियम के, निकिल के ये कॉम्प्लेक्स भी सिंथेसाइज किए जा सकते हैं।
और जो मेटल एटम और जो डाइऑक्सीजन जो जुड़े हुए होते हैं वो क्या बनाते हैं, ये बनाते हैं आइसोसेलेस ट्राइएंगल का फॉर्मेशन करते हैं। जो ओ ओ बॉन्ड लेंथ है Dioxygen Complexes की, ये 1.31 से 1.63 एंगस्ट्रॉम पे वेरी करती है and this variation depends on the electron density at the metal centre. ये जो ओ ओ बॉन्ड डिस्टेंस है ये मैं आपको दिखाऊंगी, ये डिपेंड करता है कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मेटल सेंटर पे कितनी है। ये तो आप जानते हैं, आपने मेटल नाइट्रोसिल्स भी देखे, आपने मेटल कार्बोनिल्स भी देखे, जहां पर आपने देखा था कि मेटल सेंटर पर जितनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगी, ओके, मेटल सेंटर पर जितनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगी, तो उस हिसाब से अगर हम कार्बोनिल्स को देखें तो कार्बोनिल्स के केस में क्या होता था, मेटल इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी अधिक है तो ये क्या करेगा, पाई बॉन्डिंग और स्ट्रांग होगी और ये जो, जो बॉन्ड की जो एब्जॉर्प्शन फ्रीक्वेंसी थी ये क्या हो जाएगी, कम हो जाती थी कार्बोनिल के केस में। ओके, तो यहाँ पर भी आप देखेंगे जो वेरिएशन हो रहा है जो बॉन्ड लेंथ में, that also depends upon the variation in the electron density on the central metal atom, जो फर्दर किस पर डिपेंड कर सकता है, वो डिपेंड कर सकता है कि और दूसरे लिगेंड्स कौन से प्रेजेंट हैं, जो कि आपने लिगेंड डोनेशन इफेक्ट भी आपने पढ़ा था मेटल कार्बोनिल्स पे, तो वो भी अफेक्ट करता है इस बॉन्ड लेंथ को। कैसे अफेक्ट करता है वो मैं आपको बताऊंगी। एक क्लोज रिलेशनशिप है degree of reversibility and oxygen oxygen bond length, यानी degree of reversibility of a reaction, कोई रिएक्शन कितनी अधिक रिवर्सिबल होगी वो डिपेंड करती है ऑक्सीजन ऑक्सीजन बॉन्ड लेंथ पे। जो, जो बॉन्ड लेंथ है ऑक्सीजन ऑक्सीजन की जितनी अधिक होगी उतना वो इरिवर्सिबली फॉर्म्ड कॉम्प्लेक्स होगा, जिसे हम एग्जाम्पल से आपको समझाएंगे। तो सबसे पहले ये समझते हैं कि रिवर्सिबली फॉर्म कॉम्प्लेक्स कौन से होते हैं और इरिवर्सिबली फॉर्म्ड कॉम्प्लेक्सेस कौन से होते हैं। देखिए हमें ये बॉन्ड लेंथ से पता चल जाएगा कि यहाँ पर जो बॉन्ड लेंथ है वो देखिए कम है, ठीक है। इन दोनों कॉम्प्लेक्स में अगर हम कंपेयर करें तो यहाँ पर ये बॉन्ड लेंथ कम है और यहाँ पर ये बॉन्ड लेंथ अधिक है ऑक्सीजन ऑक्सीजन की, जबकि ये कॉम्प्लेक्स बिल्कुल एक से है। डिफरेंस क्या है कि ये जो लिगेंड जुड़ा हुआ है यहाँ पर क्लोराइड है और यहाँ पर आयोडाइड है। तो ये जो डिफरेंस है इसकी वजह से क्या होगा बच्चों, जो क्लोराइड है, देखिए अब मैं आपको पहले एक बार कार्बोनिल की ओर फिर से ले जाती हूँ कि ये जो कार्बोनिल था, ओके, अब यहाँ पर एक ऐसा लिगेंड जुड़ा था जो अपनी ओर इलेक्ट्रॉन खींच रहा था, तो इससे क्या होगा कि ये जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है ये और बढ़ जाती है बच्चों, तो यहाँ पर फ्रीक्वेंसी और बढ़ जाएगी। तो आप इसी तरीके से यहाँ पर एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं कि ये क्लोराइड जो है ये इलेक्ट्रॉन अपनी ओर खींचेगा, यानी इसको क्या कर देगा, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कर देगा, और इसको इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कर देगा तो क्या होगा कि ये जो बॉन्ड है ये और स्ट्रांग हो जाएगा, ये बॉन्ड स्ट्रांग होगा तो बॉन्ड लेंथ क्या होगी, कम हो जाएगी।
अगर हम इसको देखें तो यहाँ पर क्या है कि ये इलेक्ट्रॉन को उतना नहीं खींचेगा जितना क्लोरीन खींच रहा है, तो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी जो है वो बनी रहेगी। इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी होगी तो ये क्या करेगा, बैक बॉन्डिंग करेगा, और बैक बॉन्डिंग का मतलब है कि ये जो बॉन्ड है वो क्या हो जाएगा, वीक हो जाएगा, और ये बॉन्ड क्या हो जाएगा, स्ट्रांग हो जाएगा। ये वीक हो गया, देखिए ये वीक हो गया तो इसकी बॉन्ड लेंथ क्या हो गई, बढ़ गई। अब देखिए ये जो बॉन्ड है I R और ओ के बीच का, ये स्ट्रांग हो गया। ये स्ट्रांग हो गया तो ये आसानी से टूटेगा? नहीं टूटेगा। तो ये नहीं टूट सकता है, मतलब ये जो बॉन्ड है I R और ओ के बीच का, ये आसानी से नहीं टूटेगा। नहीं टूटेगा तो ये इरिवर्सिबली नहीं फॉर्म होगा। जबकि यहाँ पर आप देख रहे हैं ये बॉन्ड लेंथ कम है, ये बॉन्ड लेंथ कम है, लेकिन I R और ओ के बीच की जो बॉन्ड लेंथ है अब क्या हो जाएगी, ये तो स्ट्रांग है यहाँ पर, ओके, और ये क्या है, वीक है। तो जब ये जो बॉन्ड लेंथ है ये वीक है, ये स्ट्रेंथ वीक है, यानी ये ऑक्सीजन मॉलिक्यूल आसानी से रिलीज हो जाएगा। तो आसानी से रिलीज होने का मतलब ये रिवर्सिबली फॉर्म्ड है, इसमें से ऑक्सीजन आसानी से निकल भी सकता है और जुड़ भी सकता है। तो रिवर्सिबली फॉर्म्ड कॉम्प्लेक्स है। ऐसे ही आप सिमिलरली आप यहाँ पर देखेंगे दोनों कॉम्प्लेक्स में, ये जो यहाँ पर जो सेंटर है मेटल सेंटर, ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, और यहाँ पर जो, जो मेटल सेंटर है वो इलेक्ट्रॉन एफिशिएंट है। तो डेफिशिएंट के केस में क्या होगा, ये बैक बॉन्डिंग उतनी अच्छी नहीं करेगा। जब ये बॉन्डिंग अच्छी नहीं करेगा तो ये बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और जब ये बॉन्ड लेंथ कम होगी तो इसका मतलब है ये क्या होगा, स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग है। और ये कैसी बॉन्डिंग है, वीक बॉन्डिंग। अब यहाँ पर आप देखिए I R जो है वो सफिशिएंट इलेक्ट्रॉन है तो ये बैक बॉन्डिंग करेगा, और जैसे ये बैक बॉन्डिंग करेगा तो ये बॉन्ड क्या हो जाएगा, वीक हो जाएगा, और ये बॉन्ड क्या होगा, स्ट्रॉन्ग होगा। तो इस वजह से ये बॉन्ड लेंथ बढ़ गई और ये बॉन्ड लेंथ क्या होगी, कम होगी। तो ये जो I R और ओ के बीच का जो बॉन्ड है वो उतनी आसानी से नहीं टूटेगा जितनी आसानी से यहाँ पर टूटेगा। तो जब ये आसानी से टूट जाएगा मतलब ये रिवर्सिबली फॉर्म्ड है, और आसानी से अगर ये नहीं टूट रहा है मतलब ये इरिवर्सिबली फॉर्म्ड कॉम्प्लेक्स है। तो इसको हम एक्सप्लेन कर सकते हैं कि जब एक Dioxygen Complexes में रिवर्सिबली कॉम्प्लेक्स बना हुआ होगा, जैसे मैंने आपसे कहा कि ये जो अगर ये एक कॉम्प्लेक्स है, ओके, अगर ये एक कॉम्प्लेक्स है तो यहाँ पर अगर ये वाला बॉन्ड क्या है, वीक है, ओके, ये वाला वीक कब होगा, जब पाई बैक बॉन्डिंग होगी, ठीक है। पाई बैक बॉन्डिंग कब होगी, जब इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी अधिक होगी इस मेटल सेंटर पे, और जब इसको इलेक्ट्रॉन देने वाला लिगेंड यहाँ पर प्रेजेंट रहेगा, और ये वाली बॉन्ड क्या होगी, स्ट्रांग हो जाएगी। तो ये अगर स्ट्रांग होगी तो इरिवर्सिबली फॉर्म्ड कंपाउंड है, ये ऑक्सीजन को रिलीज नहीं कर पाएगा। लेकिन जहां पर ऑक्सीजन आसानी से रिलीज होगी यानी वो रिवर्सिबली फॉर्म्ड कॉम्प्लेक्स होगा, और उस केस में जो, जो सिंथेटिक ऑक्सीजन कैरियर की तरह ये मॉलिक्यूल एक्ट कर सकता है। कौन सा मॉलिक्यूल, ये जो रिवर्सिबली फॉर्म्ड मॉलिक्यूल है ये सिंथेटिक ऑक्सीजन कैरियर की तरह एक्ट कर सकता है, यानी ऑक्सीजन को रिवर्सिबली ले भी सकता है और उसको निकाल भी सकता है, जैसे हीमोग्लोबिन और मायोग्लोबिन करते हैं। ओके, दूसरा आपने देखा कि ये इरिवर्सिबल Dioxygen बाइंडिंग की वजह से क्या होता है, मेटल का क्या होता है, ऑक्सीडेशन हो जाता है। जो मेटल है वो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट से हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में ऑक्सीडाइज हो जाती है और ये जो कॉम्प्लेक्सेस हैं they are useful compounds for homogeneous catalytic oxidations. तो ऐसा नहीं है कि कोई भी जो कॉम्प्लेक्स है वो किसी भी तरीके से बेकार है, नहीं, जो जो रिवर्सिबली फॉर्म्ड होते हैं वो सिंथेटिक ऑक्सीजन कैरियर की तरह एक्ट कर सकते हैं और जो इरिवर्सिबली बाइंड फॉर्म होते हैं वो होमोजीनियस कैटालिटिक ऑक्सीडेशन में ऑक्सीडेशन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ओके, तो उनका इंपॉर्टेंस है अपनी जगह पर। और जैसे कि आप जान सकते हैं कि जो जो रिएक्शन है हाइड्रोजन परऑक्साइड की एक्वस टाइटेनियम के साथ ब्राइटली रेड कलर का परऑक्सी कॉम्प्लेक्स बनता है और ये टेस्ट है जो कि टाइटेनियम का और हाइड्रोजन परऑक्साइड का टेस्ट होता है। तो यहाँ पर भी एक परऑक्सो कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन होता है जिसका कलर क्या होता है, ब्राइट होता है। तो यानी आप देख सकते हैं कि टेस्ट के बीच में भी हम इसको यूज कर सकते हैं, यानी Dioxygen कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन टेस्ट के बीच में भी होता है। दूसरी जो स्पीसीज है वो है डाई न्यूक्लियर Dioxygen Complexes. तो di nuclear dioxygen complexes bridging होंगे, यहाँ पर डाइऑक्सीजन क्या होगी, ब्रिजिंग होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मोड कई तरीके के हो सकते हैं। अगर इस मोड को हम देखें तो ये ईटा वन है, एक मेटल सेंटर के साथ जुड़ा, ये भी ईटा वन है, तो ईटा वन ईटा वन, देखिए mu eta one eta one, ये एग्जाम्पल है, यानी ये सुपर ऑक्सो टाइप है, जहां पर ईटा वन होगा ये सुपर ऑक्सो की तरह एक्ट करेगा। अब अगर हम यहाँ पर देखें ये ब्रिजिंग है, यहाँ पर आप देखिए ये ऑक्सीजन इस मेटल सेंटर के साथ भी जुड़ा, इसके साथ भी जुड़ा है, तो ये ईटा टू है, ये वाला भी क्या है, ईटा टू है। तो ये जो है आप देखेंगे इसको म्यू टू ब्रिजिंग है, दो मेटल सेंटर के बीच में है, लेकिन ईटा टू ईटा टू है। यहाँ पर आप देखिए ऑक्सीजन को, ये ऑक्सीजन दो मेटल सेंटर के बीच में है तो ये ईटा टू है, ये ऑक्सीजन एक मेटल के साथ है तो ये ईटा वन है, तो ये क्या है, eta one and eta two, तो ईटा वन ईटा टू, तो इसमें एक सुपर ऑक्सो है, ये क्या है परऑक्सो और ये सुपर ऑक्सो। ओके, यहाँ पर क्या है दोनों के दोनों, क्योंकि ये eta two eta two eta two का मतलब परऑक्सो और ये क्या है सुपर ऑक्सो। तो इस तरीके से हम बता सकते हैं कि कौन सुपर ऑक्सो है। तो एक आपको मैंने एग्जांपल दिखाया ऑक्सी हीमोसाइनिन, जहां पर आप देख रहे हैं कि ऑक्सीजन जो है वो आ, ये इस तरीके से बाइंड है जैसी यहाँ पर ये बाइंड है, तो eta two eta two type का यहाँ पर आपको आ, जो ब्रिजिंग है वो दिख रही है। अगर हम यूजेस देखें Dioxygen Complexes के, तो ये प्रिकर्सर हैं ऑक्सीजेनिक लिगेंड्स के, जैसे मेटल ऑक्सो कंपाउंड्स बनाए जा सकते हैं अगर जो Dioxygen Complexes हैं उनमें अगर ऑक्सीजन ऑक्सीजन बॉन्ड टूट जाए तो मेटल ऑक्सो कंपाउंड्स बनाए जा सकते हैं और डाई ऑक्सीजन कंपाउंड के रिडक्शन से हाइड्रो पर ऑक्सो कंपाउंड्स बनाए जा सकते हैं। और ये हाफ जो फ्यूल सेल की हाफ रिएक्शन होती है उसको भी रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, और सिंथेटिक Dioxygen Complexes मैंने आपको बताया कि जो जो रिवर्सिबल होते हैं ये ऑक्सीजन कैरियर की तरह एक्ट करते हैं और होमोजीनियस कैटालिस्ट में भी यूज होते हैं। और रिवर्सिबल बाइंडिंग जो है वो प्यूरिफाई करती है ऑक्सीजन को एयर से। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं there are different lot of use of dioxygen complexes. Okay, now we conclude just what we had studied in this lecture. हमने इस लेक्चर में क्या पढ़ा, आपने देखा कि जो Dioxygen Complexes हैं they are equally important, जैसे हमने और कॉम्प्लेक्सेस पढ़े और ये पाई कॉम्प्लेक्सेस बनाते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे लेकिन ऑक्सीजन को जुड़ने का जो तरीका है वो दो मेन होता है, it may be one electron donor और ईच ऑक्सीजन में भी वन इलेक्ट्रॉन डोनर। तो कीलेटेड फॉर्म में या फिर बेंट फॉर्म में ये अटैच्ड हो सकता है। और इससे पहले हमने ये सारे कंपैरिजन देखे थे डिफरेंट लिगेंड्स कैसे अटैच्ड हो सकते हैं मेटल के साथ और ये कैसे डाइऑक्सीजन डिफरेंट है उसको हमने समझा ऑक्सीजन के मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम की हेल्प से कि ये इलेक्ट्रॉन दे सकता है या फिर ये दोनों इलेक्ट्रॉन दे सकता है और ये एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर ले भी सकता है और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर भी ये ले सकता है। तो डिफरेंट टाइप के हमने bonding modes देखे और रिएक्शंस देखी। मेन दो तरीके की होती हैं, oxidation reaction and oxygenation reaction. Oxygenation reactions जो कि बायोलॉजिकल सिस्टम्स में जनरली होती हैं। फिर हमने classification देखा डाइऑक्सीजन मॉलिक्यूल का, मोनोन्यूक्लियर Dioxygen Complexes हो सकते हैं, डाईन्यूक्लियर Dioxygen Complexes हो सकते हैं और जो मोनोन्यूक्लियर है वहां पर एंड ऑन तरीके से जुड़ा हो सकता है या फिर साइड ऑन टर्मिनल की तरह से ऑक्सीजन जुड़ी हो सकती है। अगर वो साइड ऑन से जुड़ी हुई है तो it may be reversible और it may be irreversible. देखिए जो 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 एंड ऑन थी वो तो रिवर्सिबल होती है, आपने देखा बायोलॉजिकल सिस्टम्स में, बट ये जो साइड ऑन होती है it may be reversible और मे बी इरिवर्सिबल। अगर ये रिवर्सिबल है तो सिंथेटिक ऑक्सीजन कैरियर हो सकती है, अगर ये इरिवर्सिबल है तो ये होमोजीनियस कैटालिटिक प्रोसेस में पार्टिसिपेट कर सकती है। फिर आपने देखा डाईन्यूक्लियर Dioxygen Complexes, ये इतने तरीके के मोड्स के थ्रू अटैच हो सकती है डाइऑक्सीजन ब्रिज्ड में और उसका एग्जाम्पल भी हमने आपको दिया है। Then we had studied about the uses of dioxygen complexes.
And this is all about the dioxygen complexes. In the next lecture, we will discuss about the phosphine ligands. और फॉस्फिन लिगेंड्स को अगर आप देखेंगे कि इतने इंटरेस्टिंग लिगेंड्स हैं, वो बिल्कुल उनकी जो, जो एक्टिविटी है वो बिल्कुल चेंज हो जाती है if we change the substituent present in the phosphine. Okay, तो बहुत इंटरेस्टिंग है और जो फॉस्फिन लिगेंड्स हैं वो कई तरीके से एक्ट कर सकते हैं, उसको हम नेक्स्ट लेक्चर में स्टडी करेंगे। Okay, so thank you very much.